हेलो मेरे बच्चों, welcome back to another video. जी हाँ, आज हम जानने वाले हैं fertilization क्या होता है, साथ ही साथ हम जानेंगे कि Implantation क्या होता है। बड़ी कमाल की प्रोसेस है। जनरली तो हम ये कह देते हैं कि स्पर्म और ओवा दोनों फ्यूज होते हैं, उसी प्रोसेस को बोलते हैं fertilization, और रिजल्टिंग जाइगोट का फॉर्मेशन होता है। ये तो सही है, लेकिन एक्चुअल में fertilization की प्रोसेस कैसे होती है, कौन कौन से एंजाइम सेक्रीट करता है, एनसीईआरटी इसको बहुत डिटेल में नहीं कहती, लेकिन हमें जानना जरूरी है क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। ठीक है, यहां से क्वेश्चन भी फ्रेम होते हैं। चलिए जान लेते हैं, line to line NCERT जानेंगे, लेकिन पहले जो चीजें जाननी चाहिए हमें इस पूरे चीजों को समझने के लिए, वो दो चीजें। पहला, हमें स्पर्म के बारे में पता होना चाहिए, एंड नंबर सेकेंड, हमें पता होना चाहिए ओवा के बारे में, ओवा के स्ट्रक्चर के बारे में। ठीक है मेरे बच्चों, तो ध्यान दीजिएगा आप, जब आपने, जब आपने या मैं बोलूं कि जब हमने पढ़ा था स्पर्म का स्ट्रक्चर, तो आपको याद होगा यहां पर मैंने बताया था आपको, ये जो एक्रोसोम होता है, ठीक है, ये एक्रोसोम किसका मॉडिफिकेशन है, गोल्जी बॉडी का, और ये सेक्रीट करता है थ्री हार्मोन। कौन कौन से? Hyaluronidase, second corona penetrating enzyme, and third one zonalysin, या फिर जिसे हमने क्या बोला था, एक्रोसिन। ये तीन एंजाइम रिलीज करता है, जो कि किसमें हेल्प करेगा, fertilization में। ठीक है, ये चीज आपको याद होनी चाहिए। ठीक है, अच्छा यहां पर देखिए मेरे बच्चों, यहां पर fertilization के बारे में बोला जा रहा है। ठीक है, तो यहां पर अगर मैं पहले मेंशन कर दूं, अगर मैं इस चीज को पहले मेंशन कर दूं कि भाई ये जो एक्चुअल में स्पर्म है, स्पर्म का जो हेड है, है ना, हेड में ही क्या है, एक्रोसोम, और वो एक्रोसोम तीन एंजाइम सेक्रीट कर रहा है। वो एंजाइम क्या क्या है मेरे बच्चों? पहला है hyaluronic acid, hyaluronidase, sorry hyaluronidase, है ना, लास्ट में ए एस सी आ जाए तो क्या होगा, एंजाइम होगा, जैसे माल्टेज, सुक्रेज, लैक्टेज, है ना, लास्ट में ए एस सी आ रहा है तो क्या है, एंजाइम। ठीक है, अच्छा और क्या होता है, कोनो, corona penetrating enzyme, corona penetrating enzyme, दूसरा एंजाइम ये है। जो तीसरा है उसका नाम है जोनालाइसिन, जोनालाइसिन या फिर इसी को बोलते हैं एक्रोसिन। ठीक है, ये तीन एंजाइम सेक्रीट करते हैं। अब इनका फंक्शन क्या है उसे मैंने वहां पर मेंशन करवाया था, यहां पर जान लेते हैं। सुनिए, एक्चुअल में इसका काम होता है ओवा के ऊपर काम करना। अब ओवा को समझना पड़ेगा हमें। तो अगर आप ओवा को देखें मेरे बच्चों, तो ओवा की ये जो मेम्ब्रेन आपको दिख रही है, ये जो प्लाज्मा मेम्ब्रेन है, ठीक है, याद रखिएगा, ये जो ओवा की प्लाज्मा मेम्ब्रेन है, ठीक है, हम जनरली इसे ओवा कह रहे हैं, बट अभी के लिए ये क्या होता है एक्चुअल में मेरे बच्चों, सेकेंडरी oocyte. ये एक्चुअल में क्या है अभी, सेकेंडरी oocyte. जनरली कह देते हो, बट ओवम है नहीं ये, इस चीज को याद रखिएगा। अभी ये ओवा oogenesis में जब मैंने आपको पढ़ाया था तो सारे फ्लो चार्ट दिए थे, मैंने आपको बताया था कि इस समय Meiosis फर्स्ट कंप्लीट हो चुकी है, लेकिन Meiosis सेकंड इनकम्प्लीट है। Meiosis सेकंड के मेटाफेज सेकंड में जाके अरेस्ट होता है। और ये Meiosis सेकंड कब कंप्लीट होगा, ओवम बनेगा कब, जब स्पर्म का हेड आकर के इसकी प्लाज्मा मेम्ब्रेन को टच करेगा। क्लियर, तब जाकर के पहले क्या होगी, Meiosis सेकंड कंप्लीट होगी, तुरंत ओवम बनेगा और तुरंत fertilization हो जाएगा। ठीक है, ये प्रोसेस होनी है। सुनिए, अब यहां पर ध्यान दीजिएगा, ये जो प्लाज्मा मेम्ब्रेन है, इस प्लाज्मा मेम्ब्रेन को हम कहते हैं मेरे बच्चों ऊप्लेमा। क्या बोला? ऊप्लेमा, या फिर इसी को बोलते हैं हम वेटलाइन मेम्ब्रेन, वेटलाइन मेम्ब्रेन, ठीक है, याद रखिएगा। अब इस प्लाज्मा मेम्ब्रेन ऑफ एग को वेटलाइन मेम्ब्रेन तो बोला, उसके अराउंड जो स्पेस होता है उसे बोलते हैं पेरीवेटलाइन स्पेस। क्या बोलते हैं मेरे बच्चों? पेरीवेटलाइन स्पेस। यहां पर आप देखिए पेरीवेटलाइन स्पेस है, ठीक है, पेरीवेटलाइन स्पेस है। अच्छा, तो ये पेरीवेटलाइन स्पेस देख रहे हैं आप, यहाँ इसके बगल में पेरी मतलब क्या होता है? अराउंड, वेटलाइन मेम्ब्रेन यानी प्लाज्मा मेम्ब्रेन के अराउंड कुछ स्पेस होगा, ठीक है। अब सुनो, और इसके बाद आप यहां पर देख पा रहे होंगे ये जो लेयर है उसके आसपास, पेरीवेटलाइन स्पेस के आसपास जो लेयर है उसका नाम क्या है? जोना पेलुसीडा। क्या नाम है मेरे बच्चों? जोना पेलुसीडा, ठीक है। और जोना पेलुसीडा के ऊपर कुछ सेल्स लगी पड़ी हैं, उन सेल्स को हमने बोला है कोरोना रेडिएटा। क्या बोला मेरे बच्चों? Corona radiata. अब कोरोना रेडिएटा की जो सेल होती हैं वो आपस में कुछ सीमेंटिंग मटेरियल के साथ अटैच होती हैं। जैसे देखिए ये दो कोरोना रेडिएटा के सेल है, इनके बीच में एक सीमेंटिंग मटेरियल होगा, यहां पर भी, यहां पर भी, है ना, ये आपस में अटैच होती हैं एक सीमेंटिंग मटेरियल की हेल्प से। इन सीमेंटिंग मटेरियल का नाम है बेटा हायाल्यूरोनिक एसिड, हायाल्यूरोनिक एसिड, ठीक है। तो याद रखिए होता क्या है एक्चुअल में, होता यह है कि at the time of copulation, mating के टाइम पर मेल के पेनिस से जब सीमेन निकलता है तो सीमेन में ही होगा स्पर्म, वो स्पर्म वेजाइना में आएगा, वेजाइना के थ्रू कहां जाएगा? उसके सर्विक्स में, सर्विक्स के बाद कहां? यूटेरस में, यूटेरस से कहां जाएगा? फैलोपियन ट्यूब में, और फैलोपियन ट्यूब में ऑलरेडी क्या होगा? एग, और वहां पर क्या होना है? fertilization. तो जब स्पर्म एंट्री करता हुआ, इंसेमिनेट करता हुआ फैलोपियन ट्यूब में एग एम्पुला वाले रीजन में आता है, तो वहीं पर क्या होता है? fertilization. अब fertilization होगा कैसे? देखिए बहुत सारे स्पर्म आते हैं, लेकिन कोई एक स्पर्म ही उसे फर्टिलाइज कर सकता है, एक से ज्यादा स्पर्म नहीं कर सकता। क्यों ऐसा, उसको भी जानेंगे। सुनिए, अब देखिए बहुत सारे यहां पर तीन स्पर्म दिखाए गए, ये स्पर्म आ रहे हैं मेरे बच्चों फर्टिलाइज करने के लिए इस एग को। लेकिन आप देखिए ये वाला स्पर्म जो है काफी अंदर तक पिनेट्रेट कर गया थोड़ा, ऐसा क्यों? सुनिए जरा, जो स्पर्म होता है उसके हेड से थ्री एंजाइम निकलते हैं, hyaluronidase, corona penetrating enzyme and zonalysin या एक्रोसिन। तो होता क्या है, जब ये स्पर्म पास में आएगा तो ये सीमेंटिंग मटेरियल, ये कोरोना रेडिएटा सेल किस सीमेंटिंग मटेरियल से बनी है? आपने बोला सर हायाल्यूरोनिक एसिड। तो इस सीमेंटिंग मटेरियल को हटाना पड़ेगा, डिसॉल्व करना पड़ेगा, डिस्ट्रॉय करना पड़ेगा। तो इसका हेड क्या करेगा, पहले सेक्रीट क्या करेगा मेरे बच्चों, हायाल्यूरोनिडेज एंजाइम, जिसकी वजह से ये सीमेंटिंग मटेरियल क्या होता है, डिस्ट्रॉय हो जाएगा। जब ये डिस्ट्रॉय हो जाएगा तो कोरोना रेडिएटा सेल क्या होंगी, थोड़ा सा आपस से दूर हो जाएंगी। अच्छा, फिर जब और अंदर की तरफ एंट्री करेगा, जब और अंदर की तरफ एंट्री करेगा तो सेक्रीट करेगा क्या, कोरोना पेनेट्रेटिंग एंजाइम। नाम ये कोरोना पेनेट्रेटिंग एंजाइम। तो कोरोना रेडिएटा सेल की डिसॉल्व करेगा। जब सेल को डिसॉल्व करेगा तो ये ऑन और अंदर की तरफ आ गया, यहां पर देखिए और अंदर की तरफ आ गया, ठीक है। ये जैसे स्पर्म देखिए, ये भी थोड़ा सा कोरोना रेडिएटा सेल के अंदर आ गया है। जब ये और अंदर की तरफ आएगा तो कहां पर आ जाएगा मेरे बच्चों, फिर उसके बाद आ जाएगा जोना पेलुसिडा लेयर के पास में, और फिर क्या सेक्रेट करेगा सर? जोना लाइसिन सेक्रेट करेगा या एक्रोसिन, जिससे क्या होगा, ये जोना पेलुसिडा भी डिसॉल्व हो जाएगी, है ना। और स्पर्म क्या करेगा, आके प्लाज्मा मेम्ब्रेन ऑफ एग को टच करेगा, और जैसे ही टच करता है तुरंत सेकेंड Meiosis कंप्लीट हो जाती है, ओवम बन जाता है, और ओवम के साथ एक सेकेंड पोलर बॉडी भी बनती है छोटी सी। फिर क्या होता है, स्पर्म का हेड और नेक ये दोनों एंट्री कर जाते हैं कहां, साइटोप्लाज्म ऑफ एग में, जिसके कारण क्या होता है, स्पर्म का न्यूक्लियस और ओवा का न्यूक्लियस दोनों आपस में फ्यूज हो गए, और तुरंत क्या हो गया, fertilization. क्लियर है मेरे बच्चों? ठीक है, ये इस तरह से fertilization होता है, ठीक है। लेकिन कुछ और चीजें आप जानिए, फिर आप बोल सकते हैं सर दूसरा वाला भी तो स्पर्म कर सकता है, नहीं कर सकता। रीजन बता रहा हूं क्यों, एनसीईआरटी नहीं कहती है लेकिन बता रहा हूं, सुनो। अब होता है क्या मेरे बच्चों, इसके अंदर छोटे छोटे सेक्रेटरी वेसिकल्स होते हैं, इन्हें हम क्या बोलते हैं, सेक्रेटरी वेसिकल। इनमें कुछ लिक्विड भरे होते हैं, कुछ मटेरियल होता है लिक्विड, ठीक है। होता क्या है, जैसे ही प्लाज्मा मेम्ब्रेन ऑफ एग को टच करता है स्पर्म, वैसे ही ये सेक्रेटरी वेसिकल टुवर्ड्स पेरीफेरी, किनारे की तरफ भागने लगते हैं। और जैसे ही यहाँ पे fertilization हो गया, इनका सारा कंटेंट क्या होगा, इस पर्टिकुलर पेरीवेटलाइन स्पेस में भर दिया जाएगा। कहां पे, पेरीवेटलाइन स्पेस में, है ना। तो यहां पर ये पूरी तरह से भर दिया जाएगा, जिसकी वजह से क्या होता है, जोना पेलुसिडा जो होती है हार्ड हो जाती है। और याद रखिए जोना पेलुसिडा एक नॉन लिविंग ए सेलुलर लेयर है, ठीक है। कैसी है, नॉन लिविंग ए सेलुलर लेयर। अब पेरीवेटलाइन स्पेस हार्ड हो गई, जोना पेलुसिडा भी हार्ड हो गई, तो अब जो स्पर्म पीछे रह गया वो क्या आकर के इसे डाइजेस्ट कर सकता है, नहीं कर सकता। जोना पेलुसिडा को तो डाइजेस्ट कर देगा, लेकिन ये बीच में जो पेरीवेटलाइन स्पेस हार्ड हो गया है, क्या इसे ब्रेक कर सकता है, नहीं कर सकता। तो more than one sperm entry नहीं कर सकता। अगर more than one sperm entry कर जाता तो उसको बोलते हैं पॉलीस्पर्मी। पॉली मतलब क्या, मेनी, स्पर्मी मतलब क्या, स्पर्म, ठीक है। तो इस तरह से पॉलीस्पर्मी से बचाया जाता है एग को, ठीक है। तो एक स्पर्म और एक ओवा दोनों का ही फ्यूजन होता है। तो हम इसे ये कह सकते हैं सर, हम इसे ये कह सकते हैं कि सर जनरली इस चीज को कैसे रिप्रेजेंट करते हैं, यहां पर देख लो आप। तो हम जनरली कहते हैं, हम जनरली क्या कहते हैं मेरे बच्चों, हम कहते हैं सर कि एक मेल होगा, एक फीमेल होगी, है ना, एक मेल होगा फीमेल होगी। मेल से क्या बनेगा, स्पर्म जो कि हेप्लॉयड होगा। हेप्लॉयड मतलब क्या, उसमें 23 क्रोमोसोम होंगे, ठीक है। फीमेल से क्या बनता है मेरे बच्चों, फीमेल से क्या बनता है, ओवा। जनरली हम इसे क्या बोलते हैं, एग, ठीक है। इसमें भी नंबर ऑफ क्रोमोसोम 23 होंगे, है ना, क्रोमोसोम कितने होंगे, 23। अब ये स्पर्म और ओवा दोनों आपस में फ्यूज हो रहे हैं, इसी प्रोसेस को हमने क्या बोल दिया है, इसी प्रोसेस को हमने बोल दिया है सर fertilization. Fertilization क्लियर है, fertilization बोल दिया। रिजल्टिंग क्या बना सर, रिजल्टिंग बन गया मेरे बच्चों जाइगोट। क्या बना, जाइगोट। और जाइगोट कैसा होगा, टू एन डायप्लॉइड, यानी क्या, अब देखिए 23 क्रोमोसोम स्पर्म में था, 23 क्रोमोसोम ओवा में था, तो यहाँ जाइगोट में दोनों मिक्स हो गए तो क्या बन गया, 46 क्रोमोसोम।
क्लियर है मेरे बच्चों, ये समझ में आया? ठीक है, तो इसीलिए स्पर्म को हेप्लॉइड कहते हैं, एग को भी हेप्लॉइड करते हैं। तो हेप्लॉइड हेप्लॉइड एन एन मिला तो कितना हो गया, टू एन। ठीक है, अब सपोज करो आप कि जाइगोट जो है वो एक सिंगल सेल है, एक ही न्यूक्लियस है, ठीक है, ये है जाइगोट। अब जब जाइगोट में डिवीजन होगा मेरे बच्चों, माइटोसिस डिवीजन, तो एक सेल से दो सेल बन गई, दो सेल से कितनी सेल बनती है, चार, चार से कितनी बनेगी, आठ सेल, है ना, आठ सेल बन गई इस तरह से। तो ये क्या है, टू सेल, ये क्या है, फोर सेल, ये क्या है, एट सेल। फिर क्या बनती है मेरे बच्चों बताइए, फिर कितनी सेल बन जाएंगी, सिक्सटीन सेल। ठीक है, सिक्सटीन सेल बन जाती है। और याद रखिए सिक्सटीन सेल के बाद जो होता है ये कंटिन्यूस इस तरह से डिवीजन चलता रहता है, थर्टी टू सेल, है ना, फिर उसके बाद कितना सिक्सटी फोर सेल, इस तरह से डिवाइड होता रहता है। और फाइनली क्या बना लेगा मेरे बच्चों, ब्लास्टोसिस्ट। क्या बना लेगा, ब्लास्टोसिस्ट। और यही ब्लास्टोसिस्ट जाकर क्या होता है, यूटेरस में इंप्लांट होता है after seventh day of fertilization. Clear है, fertilization के सात दिन के बाद जाके यूटेरस में इंप्लांट होगा, प्रेगनेंसी को कंटिन्यू किया जाएगा। लेकिन एनसीईआरटी इसमें बड़ी खूबसूरत चीजें कहती है, क्या कहती है सर, एट टू सिक्सटीन सेल जो स्टेज होती है एम्ब्रियो की, उसी को बोलते हैं मोरुला। क्या बोलते हैं मेरे बच्चों, मोरुला कहते हैं। क्लियर है, इस चीज को याद रखिए। चलिए आगे बढ़ते हैं, line to line NCERT पढ़ते हैं। I hope so आपको समझ में आया होगा। ठीक है, यहां पर देखिए मेरे बच्चों क्या बोलता है, क्या कहता है एनसीईआरटी। कहती है मेरे बच्चों, एनसीईआरटी कहती है during copulation coitus semen is release by the penis into vagina insemination, है ना, इंसेमिनेशन हो रहा है। The motile sperm swim rapidly and pass through the cervix, enters into the uterus and finally reach the ampulla region. Very very important. कहां पे पहुंचेगा, एम्पुला रीजन, किसका, फैलोपियन ट्यूब का। तो मैंने आपको बताया था fertilization एक्चुअल में क्या कहां होता है, एम्पुला रीजन में, ठीक है, एम्पुला रीजन में होगा ऑफ द फैलोपियन ट्यूब, ठीक है। The ovum release by the ovary is also transported to the ampulla region. तो एग भी रिलीज होकर के कहां आएगा, फैलोपियन ट्यूब के एम्पुला में। तो fertilization भी कहां होगा, एम्पुला में। इसीलिए आपसे पूछा जाता है क्या साइट ऑफ fertilization क्या है, तो आप बोलेंगे सर एम्पुला, ठीक है, फैलोपियन ट्यूब का एम्पुला वाइडेस्ट पार्ट होता है। वेयर fertilization टेक्स प्लेस, जहां पे fertilization होता है एम्पुला रीजन में। Fertilization can only occurs if the ovum and sperm are transported simultaneously to the ampullary region. ऐसा क्यों कि बोला है कि सर fertilization तभी होगा, जैसे देखिए आप यहां पर देखिए फीमेल रिप्रोडक्टिव ट्रैक यहां पर दिया गया है, थोड़ा सा हम आ जाते हैं यहां पर, देखो यहां पर समझते हैं। ये बोला है कि सर ये ओवेरी है, ये ओवेरी है, ओवेरी से निकलेगा एग, और ये जो एग है मेरे बच्चों कलेक्ट कर लिया जाएगा फिम्ब्री के थ्रू, और ये पहुंचेगा कहां, एम्पुला वाले रीजन में, यहां पर। और बोला ये fertilization तभी होगा जब इसी टाइम पर, जिस टाइम एग जो है वो ट्रांसफर कर रहा है एम्पुला रीजन में, उसी टाइम स्पर्म भी किधर की तरफ जा रहा हो, एम्पुला रीजन की तरफ, तभी fertilization होगा। क्यों ऐसा? क्योंकि मैंने आपको बताया जो एग होता है मेरे बच्चों, एग की लाइफ होती है जस्ट ट्वेंटी फोर आवर्स, यानी कि वन डे।
है ना। और जो स्पर्म होता है, स्पर्म होता है उसकी एज होती है 48 टू 72 आवर्स, है ना, मतलब क्या 2 टू 3 डेज, है ना। तो पता चले कि ज्यादा टाइम हो गया तो एग पहले मर जाएगा, ठीक है, और पता चले स्पर्म पहले ही आ गया, एग अभी रिलीज ही नहीं हुआ, तो भी fertilization नहीं होगा। तो जरूरी है कि दोनों एक साथ आगे बढ़े, ठीक है, जिससे वो सुटेबल टाइम पर मिल सके और फ्यूजन हो सके, fertilization हो सके। क्लियर है मेरे बच्चों? आई होप सो समझ में आया होगा। आगे देखो, देखो बड़ी इंपॉर्टेंट चीजें हैं, ठीक है, एनसीईआरटी अलग अलग पेजेस पे कह देती है इसको और हमें उसे कलेक्टिवली समझना है। आगे देखो क्या कहती है NCERT, this is the reason why not all copulation leads to fertilization and pregnancy. इसीलिए क्या होता है कि एग रिलीज नहीं हुआ रहता, कॉपुलेशन होता रहता है, इसीलिए फीमेल प्रेग्नेंट नहीं होती। तो जरूरी है कि सही टाइम पर हो सारी। और आगे देखिए क्या है, the process of fusion of sperm with the ovum is called what? Fertilization. We already know. During fertilization, a sperm comes in contact with zona pellucida layer of the ovum and induce change in the membrane that block the entry of additional sperm. Clear है? तो मैंने आपको बताया कि जोना पेलुसिडा जो होती है उसे हार्ड कर दिया जाता है, पेरीवेटलाइन स्पेस में कंटेंट डाल दिए जाते हैं सेक्रेटरी वेसिकल के, जिससे कि दूसरे स्पर्म की एंट्री ना हो पाए। तो मैंने आपको बताया एनसीईआरटी इसको बहुत डिटेल में नहीं बताती, ठीक है, चलिए, लेकिन आप जानते रहिए। Thus it ensure that only one sperm can fertilize ovum. इससे क्या हो सकता है, सिर्फ एक ही स्पर्म fertilization कर सकता है, ठीक है। आगे देखिए, the secretion of acrosome help in sperm enters into the cytoplasm of the ovum through the zona pellucida and plasma membrane, ठीक है, और प्लाज्मा मेम्ब्रेन याद रखिएगा। बोला secretion of acrosome, secretion of acrosome में तीन मैंने आपको बताया था सेक्रेशन होता है एंजाइम का, hyaluronidase, corona penetrating enzyme and zona lysin, ठीक है। आगे देखिए मेरे बच्चों, आगे क्या होता है, आगे क्या होता है सुनिए। आगे कहती है NCERT, this induce the completion of the meiotic division of the secondary oocyte. कौन सा मियोटिक डिवीजन मेरे बच्चों, याद रखिएगा ये किसकी बात कर रहा है, Meiosis सेकंड की, Meiosis सेकंड की बात कर रहा है कि जैसे ही स्पर्म टच करता है प्लाज्मा मेम्ब्रेन ऑफ एग को, वैसे ही Meiosis सेकंड कंप्लीट हो जाती है, है ना, किसकी, सेकेंडरी oocyte की। The second meiotic division is also unequal, equal नहीं होगी, अनइक्वल होगी, मैंने आपको बताया था। Result in the formation of a polar body, एक पोलर बॉडी बनेगी जो नॉन फंक्शनल होगी, एंड अ हैप्लॉइड ओवम, और एक ओवम बनेगा जब स्पर्म टच करता है, ठीक है, और इसी को क्या बोल सकते हैं, ootid. Soon the haploid nucleus of the sperm and that of the ovum fuse together form a diploid zygote. पूछा क्या है, how many chromosomes will there in the zygote, तो हम क्या बोलेंगे सर, 46 क्रोमोसोम।
कितना क्रोमोसोम मेरे बच्चों? 46 क्रोमोसोम। अब देखिए यहां पर कुछ क्रोमोसोमल लेवल पर चीजें खेली गई हैं, यहां पर इस पैरा में बताया गया है, ठीक है। अगर हम इसको ऐसे समझ लें, इसको ऐसे समझ लें, इस पर्टिकुलर फ्लो चार्ट को, इस पूरे पैरा को, कि क्रोमोसोमल लेवल क्या होता है, तो हम आप इस चीज को ऐसे समझिए कि जो मेल होता है मेरे बच्चों, हम तो डायप्लॉइड होते हैं, जो फीमेल होगा वो भी ह्यूमन का कैसा होता है, डायप्लॉइड है ना, टू एन। ये कैसे होते हैं, टू एन। तो टू एन है, ये भी फीमेल भी कैसी है, टू एन है। तो टू एन है तो नंबर ऑफ क्रोमोसोम कितने सर, 46, इसमें भी फीमेल में भी 46 क्रोमोसोम, ठीक है। अब इनमें Meiosis डिवीजन के थ्रू क्या हो रहा है, गैमेट का फॉर्मेशन। Meiosis डिवीजन को क्या बोलते हैं, रिडक्शनल डिवीजन। जो गैमेट बन रहे हैं उनका नाम क्या है, स्पर्म, जो कि हेप्लॉइड है, और इसमें क्या बनेंगे, ओवा, जो कि ये भी क्या है, हेप्लॉइड। तो हेप्लॉइड है तो नंबर ऑफ क्रोमोसोम बताइए सर, नंबर ऑफ क्रोमोसोम इसमें होंगे 23, इसमें कितने होंगे, 23, ये तो हमको पता है। लेकिन याद रखिए जो मेल होता है मेरे बच्चों, इसमें दो तरह के क्रोमोसोम होते हैं, एक होता है एक्स, एक होता है वाई। क्लियर है? अच्छा, फीमेल जो होती है उसमें एक ही टाइप के क्रोमोसोम होते हैं, होते हैं दो, लेकिन टाइप जो है वो एक है, जैसे एक्स और एक्स। तो सिर्फ इस फीमेल में केस में सिर्फ एक्स होगा, मेल के केस में एक्स और वाई दोनों होते हैं। क्लियर है? तो मैं ये कह सकता हूं कि मेल के अंदर दो टाइप के स्पर्म बनेंगे, एक ऐसा स्पर्म जिसमें एक्स होगा, एक ऐसा स्पर्म जिसमें वाई होगा। लेकिन फीमेल के केस में सिर्फ ऐसे ओवा बनेंगे जिसमें क्या होंगे, सिर्फ और सिर्फ एक्स होगा। समझ पा रहे हैं? ठीक है सर। अब होता क्या है मेरे बच्चों, सपोज करो आप, सपोज करिए आप कि ये जो एक्स वाला है ना, ये एक्स वाला एग है, है ना, इसमें ऑलरेडी क्या है बच्चा, एक्स, ठीक है। अगर इसे एक्स वाले स्पर्म ने फर्टिलाइज कर दिया तो यहां पर एक्स एक्स आ गया, तो रिजल्टिंग क्या होगा, यहां पर जो इंडिविजुअल प्रोड्यूस होगा वो है, होगी एक गर्ल, ठीक है। इस तरह से लड़कियां बनती है, लक्ष्मी आई है, क्लियर है। लेकिन मेरे बच्चों अगर यहां पर ये एक्स है, एग है, इसे एक वाई क्रोमोसोम वाले स्पर्म ने क्या कर दिया, फर्टिलाइज कर दिया, तो यहां पर क्या आ गया, वाई। तो कहते हैं सर ये बॉयज होगा, बधाई हो, नलायक पैदा हुआ है, है ना मेरे बच्चों। बॉयज की कोई इज्जत नहीं है ना, घर वाले करते ही नहीं है ना, पापा तो बिल्कुल नहीं करते, है ना, ठीक है। तो इस तरह से लड़के और लड़कियां बनते हैं, और बहुत डिटेल में आपको जानने को मिलेगा सेक्स डिटर्मिनेशन में, सेम टॉपिक है, ऐसा ही है, ठीक है, इनहेरिटेंस एंड वेरिएशन जेनेटिक्स में, ठीक है। चलिए, तो आई होप सो आपको समझ में आया होगा, क्लियर है, ठीक है। तो हमने एक चीज जान ली कि स्पर्म भी 23 होता है, ओवा भी 23 होता है, जाइगोट भी बनेगा, और इनमें क्रोमोसोमल चीजें कैसे होती हैं, ठीक है। तो मेल में एक्स वाई होगा, फीमेल के केस में एक्स एक्स होगा, ठीक है। और फिर से अगर आप देखें तो ये क्या हो गया, डायप्लॉइड हो गया टू एन, क्योंकि ओवा भी आके फ्यूज हो रहा है 23, एक्स आ रहा है कहां से, मेल से 23, ठीक है, दैट्स वाई। और बॉयज में देखिए ये लड़का जो होगा ये भी डायप्लॉइड हो गया, क्योंकि एक एक्स ट्वेंटी थ्री कहां से आ रहा है, एग से, मदर से आ रहा है, एक वाई एन यानी 23 क्रोमोसोम कहां से आ रहा है, फादर से आ रहा है, दैट्स वाई। ठीक है, चलिए तो इसका फ्लो चार्ट का आप ले सकते हैं स्क्रीनशॉट। क्लियर है बच्चों, आगे बढ़ते हैं। यहां पर देखिए क्या बोला गया है, क्या बोला गया है सर, बड़ी मजेदार चीज है, देखो आप सिर्फ। One has to remember that the sex of the baby has been decided at this stage itself. बोला कि जब fertilization होता है उसी time sex of the fetus decide हो जाता है कि वो लड़का बनेगा या लड़की, है ना। कैसे जानते हैं, let us see how. As you know the chromosome pattern in the human female, human female में कैसा होगा, एक्स एक्स होगा, and that in the male कैसा होगा बच्चों, X Y. Therefore all the haploid gamete ova produced by the female have the sex chromosome X. ठीक है, बोला है ऑल, जितने भी होंगे फीमेल के ओवा उनमें सिर्फ और सिर्फ क्या होगा, एक्स क्रोमोसोम होगा। ठीक है, whereas in the male gamete sperm the sex chromosome could be either X और वाई। तो मेल में दो तरह का गैमेट बन रहा है, एक्स एंड वाई, है ना, sperm. Hence 50% sperm carry X chromosome while the other 50% carry Y chromosome. After fusion of male and female gamete, uh, gamete, the zygote would carry either XX या फिर XY depending on whether the sperm carry X और Y fertilize the ovum. तो बोला है सिंपल सी भाई कि 50% है ना, 50% मेल के केस में स्पर्म जो होंगे वो X वाले होंगे, 50% Y वाले। तो लड़का होगा या लड़की ये सिर्फ इस पे डिपेंड करता है कि किस टाइप के स्पर्म ने फर्टिलाइज किया हुआ को। अगर X ने किया तो क्या हो जाएगा, लड़की, अगर Y स्पर्म ने किया तो क्या हो जाएगा, लड़का। ठीक है मेरे बच्चों, ये चीजें। तो एक चीज हम कह सकते हैं, सेक्स ऑफ द फीटस के लिए कौन रिस्पॉन्सिबल है, यानी लड़का होगा या लड़की, इसके लिए कौन रिस्पॉन्सिबल है, मेल। जबकि सोसाइटी में ब्लेम किसको किया जाता है, फीमेल को। ठीक है, चीजें हैं भाई, ठीक है, नालायक लोग। <laughs> इसीलिए तो सेक्स एजुकेशन जरूरी है, लोगों को पता चल सके, अपनी गलतियों के लिए किसी और को ब्लेम ना कर सके, है ना। चलिए, मेल डोमिनेंसी दिखानी पड़ती है थोड़ा बहुत, है ना, जो कि गलत तो है ही। चलो, the zygote carry X X would develop into female baby and XY would form a male. You will learn more about the chromosomal pattern in chapter 5, जिसकी मैं बात कर रहा हूँ, क्रोमोसोमल, है ना। आप पढ़ेंगे इनहेरिटेंस एंड वेरिएशन में कि कैसे लड़का लड़की बनता है, सेम चीज है, ठीक है, ऐसे। That's why scientifically it is correct to say that the sex of the baby is determined by the father and not by the mother. यानी सेक्स ऑफ द फीटस के लिए कौन रिस्पॉन्सिबल है बताइए, मेल फादर, है ना, लड़की नहीं। ठीक है सर, चलिए कोई बात नहीं। लेकिन मेरा मानना है सर कि एक लड़की के जीवन में, किसी भी फीमेल के जीवन में जो ज़्यादातर प्रॉब्लम होती है, हम, मैं हमेशा कहता हूँ अपने बच्चों से कि 90% प्रॉब्लम के लिए फीमेल खुद रिस्पॉन्सिबल है। आपको लगेगा ऐसा क्यों? क्योंकि देखिए आप कि जनरली शादी के बाद ही लड़कियों की लाइफ में ज़्यादातर प्रॉब्लम आती है, है ना, इस तरह की, मतलब फैमिली वाली, ठीक है। आप देखते हैं कि आ, सास होती है उससे ज़्यादा प्रॉब्लम होती है, ननद होती है उससे ज़्यादा प्रॉब्लम होती है, देवरानी जेठानी होती है उनसे प्रॉब्लम होती है। अगर आपने देखा, मतलब अगर लेडीज़ में ठीक है सब कुछ, फैमिली में तो सब ठीक है, नहीं ठीक है तो बाकी तो वही सिर्फ दस परसेंट प्रॉब्लम होती है बाहर की, बाकी तो सब मैनेज हो जाता है, ठीक है। ये चीज़ें होती है। अगर गर्ल्स गर्ल्स को सपोर्ट करने लगे, लेडीज़ लेडीज़ को सपोर्ट करने लगे, तो मेरा मानना है कि नाइन्टी परसेंट, मे बी मैं रॉन्ग हो सकता हूँ, लेकिन मेरा मानना है कि नाइन्टी परसेंट प्रॉब्लम घर की सॉल्व हो जाती है अगर लेडीज़ में सब ठीक है तो, ठीक है। अब ये मत बोलना सर क्या आपके घर में ऐसा होता है, होता तो नहीं है, अच्छी है, प्रभु की कृपा है, ठीक है, और सब ऐसा ही चलता रहे तो ज़्यादा ठीक है, सबके घर में ऐसा ही हो, ठीक है। आगे बढ़ते हैं सर। अच्छा, अब बोला डेवलपमेंट की स्टेज जो मैंने आपको बताई थी, यहाँ पे, यहाँ पर देखिए जो डेवलपमेंट की स्टेज मैंने आपको बताई थी, कहाँ गया, कहाँ गया, जस्ट अ सेकेंड मेरे बच्चों, यहाँ पर देखो मैंने बताई थी ना आपको कि जाइगोट बनता है। अब ये जाइगोट फिर क्या बनाएगा, ये जाइगोट में डिवीजन होगा, टू सेल स्टेज बनेगी, फिर फोर सेल स्टेज बनेगी, फिर एट सेल, फिर सिक्सटीन सेल, और eight to sixteen cell stage को क्या बोलते हैं, मोरुला। फिर क्या बनता है, ब्लास्टोसिस्ट। इसी ब्लास्टोसिस्ट का क्या होता है, Implantation. ये चीजें हमें जाननी है, ठीक है। अच्छा, अब यहाँ पर क्लीवेज का दिखाया गया और Implantation की आगे बात की जाएगी। जरा ध्यान से देखो क्या बोलती है एनसीईआरटी। एनसीईआरटी क्या कहती है, एनसीईआरटी कहती है the mitotic division start as zygote moves towards the isthmus of the oviduct called what, cleavage towards the uterus. तो धीरे धीरे जब जाइगोट बन जाता है, यहां पर देखिए ये फैलोपियन ट्यूब है, तो यहां पर fertilization हो चुका है, जाइगोट बन चुका है। तो जाइगोट बनने के बाद ये क्या करेगा, धीरे धीरे ये यूटेरस है सर, ये क्या है, यूटेरस है, तो इधर की तरफ आकर Implantation होना है, यूटेरस में क्या होना है, Implantation है ना, Implantation यूटेरस में होना है। तो जैसे ही जाइगोट बना ये आगे की तरफ मूव करने लगेगा और धीरे धीरे इसमें डिवीजन होने लगेगा। जब डिवीजन होगा तो क्या बनेगा सर, देखिए, and form what, two four eight sixteen daughter cell called what, blastomere. जो सेल्स बनती है उनको बोलते हैं ब्लास्टोमियर, ठीक है। The embryo, very important, eight to sixteen cell, the embryo eight to sixteen cell blastomere called morula, very very important. क्या बोलेंगे, मोरुला। NEET का क्वेश्चन है सर। आगे देखिए, the morula continue to divide and transform into blastocyst, और यही morula eight to sixteen cell stage आगे क्या बनता है, blastocyst, as it move further into the uterus, और ये यूटेरस में आगे मूव करता है। The blastomeres in the blastocyst are arrange into outer layer called what, trophoblast. Blastocyst में आउटर लेयर बनेगी, इनर लेयर। तो आउटर लेयर को क्या बोला है मेरे बच्चों, याद रखिएगा, आउटर लेयर को क्या बोला है, ब्लास्ट, ट्रोफोब्लास्ट, एंड इनर जो ग्रुप ऑफ सेल्स होंगी अटैच टू द ट्रोफोब्लास्ट, उन्हें हम क्या बोलेंगे, inner cell mass, very very important, ठीक है। इन्हीं को हम बोलते हैं स्टेम सेल भी कहते हैं, ठीक है। Inner cell mass, the trophoblast layer then get attach to the endometrium and inner cell mass get differentiated as embryo. After attachment, the uterine wall cell divided rapidly and cover the blastocyst. As a result, the blastocyst become embedded into the endometrium of the uterus. This is called what? Implantation, and it leads to pregnancy. क्या हो गया सर? ब्लास्टोसिस्ट आगे क्या करता है? डिवाइड होकर के क्या बनाएगा मेरे बच्चों? एम्ब्रियो बनाएगा, उसकी इनर सेल मास एम्ब्रियो बनाएगी। और फिर क्या होता है, जो ब्लास्टोसिस्ट यूटेरस की वॉल के साथ अटैच हो जाता है, इंडोमेट्रियम उसके ऊपर उसको बरीड कर देती है, उसको एम्बेडेड कर देती है, धंसा देती है यूटेरस में, और प्रेगनेंसी उसके आगे कंटिन्यू होती है। तो जो ब्लास्टोसिस्ट है जब वो अटैच होता है यूटेरस की वॉल के साथ, उसी प्रोसेस को हम क्या बोलते हैं? Implantation. क्लियर है? अच्छा, यहाँ पे ब्लास्टोसिस्ट के बारे में जानना जरूरी है। यहाँ पर देखिए ब्लास्टोसिस्ट का स्ट्रक्चर बनाया गया है, ठीक है। ये देखो सेल डिवाइड हो रही है, है ना, हो सकता है यहाँ पे 32 सेल स्टेज हो। तो यहाँ पे आगे क्या बनेगा? ब्लास्टोसिस्ट। अब ब्लास्टोसिस्ट के बारे में कुछ चीजें जान लीजिए आप, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। नंबर वन, ये जो आउटर लेयर है मेरे बच्चों, ये जो आउटर लेयर है इसे हम बोलते हैं क्या? ट्रोफोब्लास्ट। क्या नाम दिया इसका? ट्रोफोब्लास्ट। एक चीज समझे, ये कैसी है बेटा? आउटर लेयर है, एनसीईआरटी कहती है, है ना। अच्छा, ये ट्रोफोब्लास्ट आगे चल के डिवाइड होती है और फोर लेयर का फॉर्मेशन करती है, जिसे बोलते हैं एमनियन, एमनियन। दूसरा है बच्चों कोरियन, ठीक है। तीसरा एलेंटोइस, एलेंटोइस। चौथा है मेरे बच्चों यॉक सैक, यॉक सैक। इसको याद रखिएगा, जब एम्ब्रियो का डेवलपमेंट आगे होगा प्रेगनेंसी में, बेबी डेवलप करेगा, तब ये लेयर बनती है। कौन बनाएगा? तो सर आप बोलते हैं सर ट्रोफोब्लास्ट लेयर बनाएगी। ये इनर है या आउटर है? तो आप बोलते हैं आउटर, ठीक है। उसके बाद मेरे बच्चों आप देख पा रहे होंगे यहाँ पे अंदर की तरफ कुछ सेल्स प्रेजेंट हैं, इनको बोलते हैं इनर सेल मास। क्या बोलते हैं? Inner cell mass. क्या सर ये इनर है या आउटर? नाम ही है इनर, ठीक है। अब यही एक्चुअल में बनाता है मेरे बच्चों एम्ब्रियो। क्या बनाएगा? एम्ब्रियो। अब यही एम्ब्रियो आगे डिवाइड होता है और तीन लेयर बनाता है मेरे बच्चों। कौन कौन सी सर? पहली लेयर है इक्टोडर्म, इक्टोडर्म। फिर उसके बाद मेरे बच्चों क्या बनाएगा बताइए? इंडोडर्म। क्या बनाएगा? इंडोडर्म। इक्टोडर्म इंडोडर्म बनाएगा। और उसके बाद में इंडोडर्म के बाद इक्टोडर्म और इंडोडर्म के बीच में एक लेयर बन जाती है जिसे बोलते हैं मीजोडर्म, ठीक है। तो इस तरह से क्या होता है, थ्री लेयर बन गई जर्मिनल लेयर, और इन्हीं लेयर से फिर क्या होता है, हमारे बॉडी के सारे ऑर्गन बनते हैं, किडनी, हार्ट, गॉल ब्लैडर सब बनता है, ठीक है, इन्हीं तीनों लेयर की वजह से, ठीक है। इस चीज को याद रखेंगे आप। अच्छा, एक बड़ी इंपॉर्टेंट चीज, ये ब्लास्टोसिस्ट है, ठीक है, इसको पहचानेंगे कैसे? आप देख रहे हो इनर सेल मास जो है और ट्रोफोब्लास्ट जो है, इनके बीच में यहां पर एक कैविटी भी दिखती है, इसको बोलते हैं ब्लास्टोसील। क्या बोलते हैं? ब्लास्टोसील। ये क्या है एक्चुअल में बच्चों? कैविटी होती है, ठीक है। कुछ चीजें और पूछी जाती हैं, जैसे मैं आपको बता दूं, ये जो इनर सेल मास है मेरे बच्चों, ये टोटीपोटेंट इन नेचर होता है, टोटीपोटेंसी इनमें क्या होती है? टोटीपोटेंसी। टोटीपोटेंसी का मतलब क्या होता है? एक ऐसी सेल जो हर एक टाइप की सेल बना सके, हर एक टाइप का ऑर्गन बना सके, उसी को बोलते हैं क्या? टोटीपोटेंट सेल। तो हमारे ह्यूमन की बॉडी में ब्लास्टोसिस्ट का जो इनर सेल मास होता है उसकी हर एक सेल कैसी है? टोटीपोटेंट इन नेचर है। क्लियर है? आज के टाइम पर स्टेम सेल थेरेपी चलती है, तो ये स्टेम सेल है, हमारी बॉडी की कोई भी ऑर्गन बना सकती है, लेकिन इसका जो यूज़ है गवर्नमेंट ने कुछ बैन कर रखा है, कुछ लिमिटेड ही यूज़ में है, नहीं तो हम इसे kidney, gall bladder, pancreas, heart कुछ भी बना सकते हैं, ठीक है, लेकिन गवर्नमेंट ने इसे कुछ, अ, बहुत ही क्रिटिकल रीजन की वजह से बैन कर रखा है, ठीक है। आई होप सो चीज़ें आपको पसंद आई होंगी, समझ में आया होगा। फिर भी कोई डाउट रह जाए तो कमेंट करिए, मैं आपको रिप्लाई जरूर करूंगा। बाकी मेरे बच्चों नेक्स्ट लेक्चर में हम पढ़ने वाले हैं क्या? प्रेगनेंसी एंड एम्ब्रियोनिक डेवलपमेंट। हम जानेंगे नेक्स्ट लेक्चर में कि कैसे फर्स्ट मंथ में बेबी में क्या बनता है, सेकंड मंथ में क्या बनता है, थर्ड मंथ में क्या बनता है, कब हाथ बनते हैं, कब पैर बनते हैं, कब बच्चा टिकटॉक बनाने लायक हो जाता है, हर एक प्रोसेस जानेंगे, है ना। बड़ी ही खूबसूरत है। और जानेंगे कि माँ के गर्भ में हम कैसे थे, कैसे हमारा डेवलपमेंट हुआ, ठीक है। बाकी मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में एक नई इंफॉर्मेशन के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।